दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग कस्टमर का प्रोफाइल का इन्फॉर्मेशन अपडेट करेंगे, साथ ही साथ हम लोग कस्टमर का एड्रेस का इन्फॉर्मेशन भी अपडेट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हम लोग यहाँ पर यूज़र के प्रोफाइल पेज पर हैं। ठीक है, तो ये उसका पर्सनल इन्फॉर्मेशन है और पर्सनल इन्फॉर्मेशन में मैंने यहाँ पर नेम फील्ड दिया है, ईमेल फील्ड दिया है और इसके साथ साथ मैंने फ़ोन फील्ड और एड्रेस फील्ड दिया है। ठीक है, तो पहले यहाँ पर हम लोग पर्सनल इन्फॉर्मेशन को अपडेट करेंगे और इसके नीचे हम लोग एक और फॉर्म देंगे, जैसे ये फॉर्म है, और उस फॉर्म में कस्टमर क्या करेगा, अपना एड्रेस अपडेट कर पाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपना ट्यूटोरियल और आ जाते हैं वी एस कोड में। तो यहाँ पर मैं वी एस कोड में आ गया हूँ और मैं ये फाइलें सारी बंद कर देता हूँ। ठीक है, मैंने सारी फाइलें बंद कर दी हैं और मैं ओपन कर लेता हूँ ऑथ कंट्रोलर। ठीक है, ऑथ कंट्रोलर। तो ऑथ कंट्रोलर में ही हम लोगों ने प्रोफाइल वाला मेथड डिफाइन किया था। तो ये रहा प्रोफाइल वाला मेथड। ठीक है, तो इसके अंदर हम लोगों ने कौन सा ब्लेड कॉल किया है, प्रोफाइल वाला ब्लेड कॉल किया। उसका लोकेशन क्या है, फ्रंट फोल्डर, फ्रंट फोल्डर के अंदर अकाउंट फोल्डर और अकाउंट फोल्डर के अंदर प्रोफाइल। ठीक है, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट इसे ओपन कर लेता हूँ। मैंने इसे ओपन कर लिया है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग इसे इम्प्लीमेंट कर लेते हैं और अगर आप लोगों ने ध्यान दिया होगा तो पहले मैं लॉग आउट कर देता हूँ यहाँ पर और मैं जाता हूँ रजिस्टर वाले पेज पर। तो यूज़र के रजिस्ट्रेशन के टाइम पर हम लोगों ने नेम फील्ड दिया है, ईमेल फील्ड दिया है, फ़ोन फील्ड दिया है। ठीक है, हम लोगों ने यहाँ पर एड्रेस वाला फील्ड नहीं दिया है। तो प्रोफाइल वाले पेज पर जो एड्रेस वाला फील्ड है उसे हटा देंगे और वहाँ पर सिर्फ नेम फील्ड रखेंगे, ईमेल और फ़ोन नंबर। ठीक है, मैं फिर से लॉगिन कर लेता हूँ mark at example dot com और यहाँ पर one two three four five six. ठीक है, तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर लिया। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो एड्रेस वाला फील्ड है ये एक्स्ट्रा फील्ड है, इसे हटा देंगे और यहाँ पर नेम फील्ड, ईमेल फील्ड और फ़ोन फील्ड को ही अपडेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ और ये एड्रेस फील्ड को मैंने यहाँ से हटा दिया। ठीक है, तो नेक्स्ट अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इसे एक फॉर्म टैग के अंदर बंद करेंगे पहले तो। तो यहाँ पर कार्ड बॉडी से ऊपर एक फॉर्म टैग ले लेते हैं, फॉर्म। ठीक है, और तो यहाँ पर मैं इस फॉर्म का एक नाम दे देता हूँ, नेम प्रोफाइल फॉर्म। ठीक है, और आईडी भी देंगे प्रोफाइल फॉर्म, और इसके बाद इसको मैंने कट कर लिया है और कार्ड बॉडी वाला डिव जो ये बंद हुआ है यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना। ठीक है, और इसके बाद मैं इसको खिसका देता हूँ इस तरह से। ठीक है, ओके, और यहाँ पर एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर फील्ड का नाम है नेम और आईडी दिया है नेम मैंने, यहाँ पर फील्ड का नाम है ईमेल और यहाँ पर आईडी ठीक दिया है मैंने, फ़ोन में फ़ोन है और आईडी फ़ोन। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है और एड्रेस वाला फील्ड मैंने यहाँ पर हटा दिया है। नेक्स्ट मुझे क्या करना है, नेक्स्ट मुझे यहाँ पर नीचे एक एजेक्स लिखनी है। तो एजेक्स के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एट द रेट सेक्शन और सेक्शन के अंदर मैं लिखूँगा यहाँ पर कस्टम जेएस। ठीक है, यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग लगाऊंगा मैं और स्क्रिप्ट टैग के अंदर मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पर लिखूंगा dollar profile form dot submit, okay, function, और यहाँ पर event event dot prevent default, okay, और इसके बाद यहाँ पर डॉलर डॉट एजेक्स और इसके अंदर यहाँ पर हम लोग एजेक्स की सेटिंग्स देंगे। तो सबसे पहले हम लोग देते हैं यूआरएल, ठीक है, और यूआरएल के बाद यहाँ पर टाइप, तो इस एजेक्स का टाइप होगा पोस्ट, ठीक है। और यहाँ पर डेटा, डेटा में हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, dollar this dot serialize array, serialize array, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर डेटा टाइप, डेटा टाइप हम लोग क्या लेते हैं, जेसन, ठीक है, डेटा टाइप जेसन, ओके। और इसके बाद यहाँ पर सक्सेस फंक्शन, ओके, और यहाँ पर इस कॉल बैक फंक्शन के अंदर हम लोग एक पैरामीटर लेंगे जिसका नाम होगा रेस्पॉन्स, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर अब हमें क्या करना है, हम लोग को एक राउट क्रिएट करना होगा। तो ये जो एजेक्स हिट होगी वो एक राउट पर हिट होगी, तो उस राउट से क्या होगा कि हमारा यूज़र का प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आ जाता हूँ पहले ऑथ कंट्रोलर में और यहाँ पर हम लोग एक मेथड क्रिएट कर लेते हैं, पब्लिक फंक्शन update profile, ठीक है। और यहाँ पर रिक्वेस्ट इंजेक्ट कर लेते हैं, रिक्वेस्ट डॉलर रिक्वेस्ट, ओके। और अब हम लोग एक राउट रजिस्टर कर लेते हैं वेब डॉट पी एच पी में। तो इसको मैं यहाँ पर डिक्लेयर करूँगा इसके जस्ट बाद में। तो मैंने इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दिया है और यहाँ पर यूआरएल में चेंज करके लिख देता हूँ update profile, ठीक है, update profile. और यहाँ पर हमारे मेथड का क्या नाम होगा, तो हमारे मेथड का नाम होगा update profile, so update profile, और इस राउट का नाम होगा अकाउंट डॉट update profile, ठीक है। तो ये मुझे कॉपी करना है यहाँ पर इस राउट का नाम, और इसे मुझे कॉल करना है यहाँ पर यूआरएल में। तो कैसे कॉल करते हैं हम लोग, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं राउट और यहाँ पर इस तरह से कॉल कर लेंगे। नेक्स्ट अब क्या करना है, मुझे यहाँ पर आना है और पहले हम लोग एक चेक करेंगे कि हमारा एजेक्स प्रॉपर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर मैं कुछ लिख देता हूँ इको हेलो, ओके। और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इंस्पेक्ट कर लेता हूँ और इंस्पेक्ट कर लेने के बाद में यहाँ पर मैं नेटवर्क ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और पहले एक बार रिलोड कर लेते हैं यहाँ पर। पहले यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारे कंसोल में कोई एरर तो नहीं आ रहा है, तो बिल्कुल कोई भी एरर नहीं आ रहा है, ठीक है। फिर से नेटवर्क में जाएंगे, क्लियर कर देंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर जब मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर एरर आ गया। क्या एरर है, the post method is not supported for, ठीक है। और ये एरर आप लोगों को कई बार फेस होता है, तो ऐसा क्यों होता है, तो इसका मैं आपको रीज़न बता देता हूँ। यहाँ पर अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर ये जो एजेक्स मेरा है ये पोस्ट टाइप का है और राउट जो है वो कैसा है, यहाँ पर राउट है गेट टाइप का, तो यहाँ पर मिसमैच हो गया। एजेक्स मैंने दिया था पोस्ट टाइप का, ठीक है। फिर से देखो एक बार आप, एजेक्स हमारा पोस्ट टाइप का और जो राउट मैंने डिक्लेयर किया है वो डिक्लेयर किया है गेट टाइप का, तो दोनों ही सेम होने चाहिए।
ठीक है। सो एजेक्स में अगर हम लोगों ने गेट टाइप का राउट दिया, मतलब एजेक्स हम लोगों ने अगर गेट टाइप के दिए तो यहाँ पर राउट भी गेट टाइप का होना चाहिए, और अगर एजेक्स में टाइप मैंने पोस्ट दिया है तो यहाँ पर राउट का जो टाइप होना चाहिए वो पोस्ट होना चाहिए, ठीक है। तो अब वो एरर नहीं आएगा। मैं फिर से एक बार क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ देखो एरर नहीं आया और रिस्पॉन्स में मुझे हेलो मिला, जो कि मैंने मेथड के अंदर लिख के रखा था, ठीक है। ओके, सो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे प्रोफाइल को अपडेट करना है। तो प्रोफाइल अपडेट कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम लोगों ने डेटाबेस में एक टेबल बनाया था यूजर्स नाम का। यूजर्स टेबल में हमारे पास क्या है, तो ओपन कर लेते हैं यूजर्स टेबल। तो जब हम लोग रजिस्टर करते हैं तो यूजर्स टेबल में हम लोग डेटा को स्टोर करते हैं। तो यहाँ पर नेम है, ईमेल है, फ़ोन नंबर है। तो हम लोग को नेम, ईमेल और फ़ोन नंबर ही अपडेट करना है, तो अपडेट कर देते हैं। और अपडेट करने से पहले एक काम हम लोग और कर लेते हैं, यहाँ पर प्रोफाइल में जो भी इंफॉर्मेशन है उसे पहले शो कर लेते हैं। तो प्रोफाइल में इंफॉर्मेशन शो करने के लिए यहाँ पर एक हम लोग क्वेरी कर लेते हैं, डॉलर यूज़र इक्वल्स टू, ठीक है, यूज़र मॉडल, यहाँ पर वेयर, वेयर यहाँ पर आईडी, और आईडी में मैं क्या लिखूँगा, ऑथ यूज़र और इसके बाद आईडी। तो जो भी यूज़र लॉग्ड इन है उसका आईडी मुझे इस तरह से मिल जाएगा, ठीक है, auth user ID. Auth user क्या करता है, जो भी लॉग्ड इन यूज़र है उसका एक एरे सेशन में हमारा स्टोर होता है। तो ऑथ यूज़र जब मैं प्रिंट करूँगा तो मुझे एक एरे मिलेगा, ठीक है, ऑब्जेक्ट मिलेगा, सॉरी। तो उस ऑब्जेक्ट से मैंने आईडी को यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। तो इसके बाद मैं यहाँ पर अब लिखता हूँ फर्स्ट, ठीक है। तो अब यहाँ पर डॉलर यूज़र में जो भी लॉग्ड इन यूज़र है उसका डेटा मुझे मिल जाएगा एज ए ऑब्जेक्ट। अब इस ऑब्जेक्ट को मुझे यहाँ पर पास करना है, तो यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे, यहाँ पर मैं यूज़र लिखूँगा और इसके बाद यहाँ पर लिख दूँगा डॉलर यूज़र, ठीक है। और मैं यहाँ पर प्रोफाइल पर जाऊँगा और इसके बाद यहाँ पर वैल्यूज़ को प्रिंट कर दूँगा। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा वैल्यू डॉलर यूज़र का नेम, ठीक है, कॉपी करना है इसे, पेस्ट करना है यहाँ पर, और यहाँ पर मुझे ईमेल दे देना है, ठीक है, और यहाँ पर फ़ोन नंबर। तो यहाँ पर फिर से प्रिंट कर देते हैं और यहाँ पर फ़ोन, ओके। तो अब मैं पहले रिलोड करता हूँ यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर मार्क डोई, mark at example dot com और यहाँ पर अपडेट का बटन, ओके। तो यहाँ पर जो भी रजिस्ट्रेशन के टाइम पर उसने जो भी इन्फॉर्मेशन दिया था वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ गया, और अगर वो इसे अपडेट करना चाहता तो यहाँ से अपडेट कर पाएगा, ठीक है। तो अब वापस से यहाँ पर आ जाते हैं कंट्रोलर में, और अपडेट करने से पहले यहाँ पर हमें क्या करना होगा, फॉर्म वैलिडेशन अप्लाई करना होगा। तो फॉर्म वैलिडेशन अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा validator equals to validator facade, ठीक है, वैलिडेटर मेक, और इसके अंदर मैं क्लिक और इसके अंदर मैं लिखूँगा रिक्वेस्ट का ऑल, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर वैलिडेशन रूल्स एरे के अंदर, तो हमारा नेम फील्ड क्या है, रिक्वायर्ड है, और इसके बाद हमारा ईमेल फील्ड क्या है, वो भी रिक्वायर्ड है, ओके, और ये वैलिड ईमेल होना चाहिए, तो यहाँ पर ईमेल लिख दिया, तो इस पर ईमेल रूल अप्लाई हो जाएगा ईमेल फील्ड पर। और इसके बाद यहाँ पर फ़ोन, फ़ोन में रिक्वायर्ड, तो तीनों फील्ड ही रिक्वायर्ड होंगी। ओके, और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ईमेल फील्ड पर हमें एक कस्टम वैलिडेशन रूल अप्लाई करना होगा, ठीक है, क्योंकि हमारा जो ईमेल है वो यूनिक है और वो यूज़र नेम का काम करता है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा यूनिक, ठीक है, यूनिक वाला रूल अप्लाई करेंगे और टेबल में हम लोग यहाँ पर दे देंगे यूज़र्स, ठीक है। तो यूज़र्स टेबल में जो ईमेल फील्ड है वो क्या है, यूनिक है, ठीक है, कभी वो डुप्लीकेट नहीं हो सकता। तो कॉलम का नाम क्या है, तो कॉलम का नाम है यूज़र्स टेबल में ईमेल कॉलम, ठीक है। और यहाँ पर हमें एक एक्सेप्शन देना होगा कि जो अभी यूज़र लॉग्ड इन है उसको छोड़ करके, ठीक है। तो यहाँ पर यूज़र आईडी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ऑथ यूज़र आईडी, ठीक है। सो यहाँ पर यूज़र आईडी को यहाँ पर एक्सेप्शन में देना होगा इस तरह से, ठीक है। तो यूज़र आईडी में हाँ वो आईडी होगा जिसको मुझे यहाँ पर एक्सेप्शन में देना है, तो यहाँ पर मैंने यूज़र आईडी दे दिया है। ओके, तो ओके तो यहाँ पर मैंने वैलिडेशन रूल्स प्रॉपरली डिक्लेयर कर दिए हैं। अब मैं यहाँ पर लिखूँगा if if dollar validator passes, ठीक है, और एल्स में यहाँ पर एरर्स को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो एरर्स को रिटर्न करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं रिटर्न रेस्पॉन्स और इसके बाद यहाँ पर मैं लिखूँगा जेसन, जेसन में यहाँ पर एरे और एरे के अंदर स्टेटस में फॉल्स और यहाँ पर एरर्स, एरर्स में यहाँ पर मैं लिखूँगा डॉलर वैलिडेटर का एरर्स नाम का मेथड, ठीक है, और यहाँ पर सेमीकोलन। तो पहले एरर्स को प्रिंट कर लेते हैं और काम करता हूँ यहाँ पर मैं रिलोड कर लेता हूँ और मैं ये सारी फील्डें ब्लैंक कर देता हूँ, ठीक है, और देखते हैं रिस्पॉन्स में क्या आता है। सो यहाँ पर रिस्पॉन्स में अगर आप लोग देखो तो नेम में the name field is required, the email field is required, the phone number field is required. Okay, so अब इन एरर्स को मुझे यहाँ पर फॉर्म के अंदर शो करना है। तो शो करने के लिए हम लोग जाएंगे प्रोफाइल वाले ब्लेड में और यहाँ पर मैं लिखूँगा if response dot status equal equal true. True का मतलब यहाँ पर यह होगा कि फॉर्म अपडेट हो चुका है, ठीक है, मतलब यूज़र का इन्फॉर्मेशन अपडेट हो चुका है। और एल्स में मुझे क्या करना है, एल्स में मेरा रिस्पॉन्स के स्टेटस में क्या आएगा, फॉल्स आएगा। तो यहाँ पर एल्स के केस में हम लोग एरर को शो करेंगे। सो एरर को शो करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक मैं पी टैग दे देता हूँ, ठीक है, और पी टैग में पी टैग दे देंगे यहाँ पर, और यहाँ पर भी पी टैग दे देंगे, और इसके बाद यहाँ पर भी पी टैग दे देंगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा if पहले तो यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेते हैं, var errors equals to response dot errors, ठीक है। ओके, सो यहाँ पर इफ़ एरर्स का नेम, ठीक है, अगर नेम में कुछ भी वैल्यू आ रहा है, मतलब कि नेम फील्ड पर कोई एरर है, तो यहाँ पर क्या लिखना है, dollar name dot add class, उस पर एक हम लोग को, उस पर हम लोग एक क्लास अप्लाई करेंगे इज़ इनवैलिड, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर मैं लिखूँगा सिबलिंग्स, ठीक है, और सिबलिंग्स के अंदर मैं लिखूँगा पी पी टैग, ठीक है, और पी टैग के अंदर हम लोग एरर को अपेंड कर देंगे। तो एरर को अपेंड करने के लिए यहाँ पर मुझे एच टी एम एल मेथड को यूज़ करना होगा, और यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, एरर्स डॉट नेम, ठीक है, और इसका एक एल्स पार्ट होगा। एल्स पार्ट में क्या करना है, इसे कॉपी करना है, यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना है, यहाँ पर से मुझे लिखना है रिमूव क्लास, ठीक है, और एक काम मुझे और करना होगा, यहाँ पर एक क्लास को भी ऐड करना होगा, तो यहाँ पर ऐड क्लास, पी टैग पर भी हम लोग एक क्लास ऐड करेंगे, इनवैलिड फीडबैक, ठीक है। तो इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ पर इस तरह से दे देना है, और यहाँ पर मुझे लिखना है रिमूव क्लास, ठीक है। ओके, सो इसे कॉपी कर लेना है, पेस्ट कर देना है, और जहाँ जहाँ नेम लिखा है यहाँ पर मैं रिप्लेस करके कर दूँगा ईमेल, ठीक है, ठीक है। तो ये ईमेल के लिए हो गया, और इसके बाद फ़ोन नंबर के लिए भी मुझे इसे ही देना होगा, तो यहाँ पर फ़ोन, ठीक है। ओके, सो अब इसे टेस्ट कर लेते हैं। मैं यहाँ पर रिलोड कर देता हूँ और कंसोल में कोई एरर नहीं आ रहा है। फिर से नेटवर्क में जाते हैं, यहाँ पर मैं पहले ब्लैंक कर देता हूँ इसे, और मैंने क्लिक कर दिया, तो देखो यहाँ पर the name field is required, the email field is required, the phone number field is required. और अब मैं यहाँ पर नेम दे देता हूँ मोहित सिंह, ठीक है। तो यहाँ पर नेम वाला एरर चला गया है, the name field is required. और यहाँ पर मुझे एक काम और करना होगा एल्स के केस में। पहले तो मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेता हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा सही से, इस तरह से। सो एल्स के केस में मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर इसे ब्लैंक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसी तरह से इसको अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने तो यहाँ पर मैंने ईमेल के केस में एच टी एम एल के अंदर देखो ब्लैंक दे दिया है, ठीक है। और यहाँ पर फ़ोन नंबर के केस में भी एच टी एम एल के अंदर ब्लैंक दे दिया है, ठीक है। ओके, सो अब इसे फिर से एक बार ट्राई करते हैं। तो मैं यहाँ पर फिर से रिलोड कर देता हूँ, ठीक है। मैंने नेम ब्लैंक कर दिया, ये भी ब्लैंक कर दिया और ये भी, तो अपडेट किया तो यहाँ पर एरर आ गया। और मैं यहाँ पर अब फिर से लिख देता हूँ मोहित सिंह, ठीक है। तो अब ये एरर चला जाना चाहिए और रेड वाला बॉर्डर भी चला जाना चाहिए, ठीक है। फिर मैं ईमेल लिख देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिखता हूँ Mohit at example dot com, तो ये, ये भी एरर चला गया। और फ़ोन नंबर में भी कुछ दे देता हूँ वन, और यहाँ पर फ़ोन नंबर वाला एरर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यहाँ पर रिस्पॉन्स के स्टेटस में कुछ भी मुझे नहीं मिला। तो इसको फिक्स करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर इसको एक को कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर जो सक्सेस वाला केस है यहाँ पर इसे प्रिंट कर देना है, ठीक है। और इसके बाद पहला तो नेम फील्ड के लिए हो गया, फिर हो गया फ़ोन नंबर के लिए, और फिर हो गया ईमेल के लिए, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पर रिलोड करूँगा और फिर से मैं इसे ट्राई कराता हूँ आपको, तो यहाँ पर मान लो मैंने इसको ब्लैंक कर दिया, अपडेट किया, तो यहाँ पर ये एरर आ गया। तो मैं यहाँ पर फ़ोन नंबर दे देता हूँ और अपडेट पे क्लिक करता हूँ तो ये एरर नहीं गया, ठीक है। क्यों नहीं गया? क्योंकि रिस्पॉन्स में हमें कोई भी स्टेटस नहीं मिला। ओके, तो इसे बाद में हैंडल कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सो, बाकी ये कंडीशन आपको लिखना है जैसे मैंने यहाँ पर दिया है, ऐसे आप लोग भी दे देना, ठीक है। ओके, सो अब मुझे आना है ऑथ कंट्रोलर में, ठीक है, और यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है, इफ़ कंडीशन के अंदर। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा dollar user equals to user find, find के अंदर मैं इस यूज़र आईडी को पास कर दूंगा जो कि यूज़र का, जो कि करंट यूज़र का लॉग्ड इन आईडी है, ठीक है। ओके, और इसके बाद यहाँ पर मैं अपडेट कर देता हूँ कॉलम्स को। तो यहाँ पर नेम में क्या जाएगा, डॉलर रिक्वेस्ट का नेम, ठीक है। और यहाँ पर मैं इस तरह से कर देता हूँ, नेम हो गया हमारा, फिर हो गया ईमेल फील्ड, यहाँ पर ईमेल, और इसके बाद है फ़ोन नंबर, तो यहाँ पर फ़ोन, ठीक है। और इसके बाद मुझे क्या करना है, इसको सेव कर देना है। ओके, और एक रिस्पॉन्स रिटर्न कर देना है, सक्सेस रिस्पॉन्स, तो यहाँ पर स्टेटस ट्रू हो जाएगा और एरर्स चली जाएंगी। यहाँ पर एक मैसेज दे देते हैं, मैसेज में मैं यहाँ पर दे देता हूँ प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली। ओके, और एक सेशन का मैसेज भी ले लेते हैं यहाँ पर, सेशन, सेशन में हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पर फ्लैश सेशन होगा ये हमारा सक्सेस, और यहाँ पर प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है। ओके, सो अब आ जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे window dot location dot H R F equals to राउट, और कौन सा राउट यहाँ पर कॉल करेंगे, यहाँ पर मैं देख लेता हूँ, यहाँ पर अकाउंट डॉट प्रोफाइल वाला राउट कॉल करेंगे, ठीक है। बाहर मैंने सिंगल कोट दिया तो अंदर मुझे डबल कोट्स देने चाहिए थे, तो यहाँ पर अकाउंट डॉट प्रोफाइल, ओके। और ये जो कोड है ना ये यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। एरर्स को क्लियर करने के बाद में मैं उसे रिडायरेक्ट करूँगा प्रोफाइल पेज पर, ठीक है। ओके, सो अब इसे चला करके देख लेते हैं। रिलोड करता हूँ मैं यहाँ पर और यहाँ पर मैं अपडेट पे क्लिक करता हूँ। पहले तो मैं क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर प्रोफाइल अपडेट हो चुका है। यहाँ पर अभी मैसेज नहीं आया, तो मैसेज के लिए हम लोगों को एक फ़ाइल को इंक्लूड करना पड़ेगा जो कि मैंने बनाया था पिछ, पिछले वीडियोस में, और वो फाइल मैंने कहाँ पर बनाया था तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये फाइल था कॉमन के अंदर message dot blade dot P H P. तो इसे हम लोगों को कॉल करना है। कॉल करने के लिए पहले मैं देख लेता हूँ, अच्छा इस तरह से, ठीक है। तो मैं आ जाता हूँ प्रोफाइल में और यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक डिव ले लेते हैं और यहाँ पर क्लास कॉल एम डी ट्वेल्व और यहाँ पर मैं फ़ाइल को इंक्लूड कर देता हूँ। तो मैं उसको कॉपी कर लिया मैंने, front dot account dot common dot message, ठीक है। फ्रंट फोल्डर, फिर अकाउंट फोल्डर, फिर कॉमन फोल्डर, कॉमन फोल्डर के अंदर मैसेज वाला ब्लेड, ठीक है। तो अब मैंने इस ब्लेड को यहाँ पर प्रोफाइल में इंक्लूड कर लिया। तो अब मेरा जो सेशन वाला मैसेज है वो भी प्रिंट होने लगेगा। तो मैं रिलोड कर लेता हूँ फिर से और प्रोफाइल को अपडेट करता हूँ। यहाँ पर मार्क हुई है और इसे मैं चेंज करके कर देता हूँ मोहित सिंह, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मार्क ट्वेंटी टू और फ़ोन नंबर मैं दे देता हूँ थ्री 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 थ्री, ठीक है। अपडेट किया मैंने यहाँ पर। ओके, तो प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, यहाँ पर नेम अपडेट हो चुका है, ईमेल भी अपडेट हो गया और यहाँ पर थ्री थ्री थ्री। और एक कंडीशन मैं आप लोगों को और चेक करा देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, जो ये John at example dot com है यहाँ पर पहले से रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो जॉन वाला ईमेल यहाँ पर ये वाला कस्टमर लिख नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये पहले से ईमेल रजिस्टर्ड है। तो अगर मैं यहाँ पर अपडेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखो एरर आ गया, the email has already been taken, ठीक है। तो वो गलत ईमेल एड्रेस डाल रहा है यहाँ पर, क्योंकि ये ईमेल एड्रेस से पहले से एक यूज़र रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो अभी मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ और मैं इसे फिर से कर देता हूँ mark at example dot com और अपडेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरा मैसेज आ जाएगा, प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली। तो हम लोगों ने यहाँ पर अपना पहला काम अचीव कर लिया, हम लोगों ने प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन को अपडेट कर लिया है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर एड्रेस वाला फॉर्म क्रिएट करेंगे और उसे अपडेट करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए मैं आ जाता हूँ प्रोफाइल वाले ब्लेड में और मैं इस फॉर्म को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो कॉपी करने के लिए मैं पूरा ही कार्ड ये कॉपी कर लेता हूँ और नीचे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन लिख करके आ रहा है, तो एक काम करते हैं, थोड़ा चिपका हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एम टी फोर, ठीक है। तो और थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं एम टी फाइव, ठीक है, अब ठीक है, और यहाँ पर मैं इसे चेंज करके लिख देता हूँ एड्रेस, ठीक है। सो एड्रेस में हमारे पास कौन कौन सी फील्डें हैं, तो ये फील्डें हमें मिलेंगी कस्टमर एड्रेसेस नाम के टेबल में, ठीक है। तो हमारे पास फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, ईमेल है, मोबाइल है, कंट्री आईडी है, एड्रेस है, अपार्टमेंट है, सिटी है, स्टेट है, जिप है, ठीक है। सो इसके बिहाफ पर ही यहाँ पर हम लोग वन बाई वन फील्डें डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले तो इस फॉर्म का नाम चेंज कर लेते हैं, इसका मैं नाम दे देता हूँ एड्रेस फॉर्म, ठीक है। और यहाँ पर नेम लिखा हुआ है, इसे चेंज करके मैं लिख देता हूँ फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम, ठीक है। और यहाँ पर इस फील्ड का क्या नाम है, नेम है, तो इसका मैं चेंज करके नाम लिख दे दूँगा फर्स्ट नेम, ठीक है। एंटर योर फर्स्ट नेम, ठीक है, ओके। और इसके बाद नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर इसी को कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर लास्ट नेम फील्ड हो गया, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा लास्ट नेम, यहाँ पर enter your last name, okay. Next हमारा फील्ड क्या है, नेक्स्ट फील्ड में देख लेता हूँ। यहाँ पर ईमेल, फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, ईमेल, तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम, यहाँ पर ईमेल, तो यहाँ पर ये ईमेल वाला फील्ड ठीक है और एंटर योर ईमेल सही है यहाँ पर। इसके बाद मुझे क्या फील्ड देना है, मोबाइल फील्ड देना है, तो यहाँ पर फ़ोन दिया है तो मैं इसे चेंज करके लिख देता हूँ यहाँ पर मोबाइल, और यहाँ पर फ़ोन की जगह मैं रिप्लेस कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर फील्ड का नाम मैंने दे दिया मोबाइल और आईडी दे दिया मैंने मोबाइल, ठीक है। तो एंटर योर फ़ोन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ mobile, enter your mobile number, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर मुझे कौन सा फील्ड देना है, कंट्री देना है, तो कंट्री के लिए मुझे कंट्री वाला ड्रॉप डाउन यहाँ पर डिस्प्ले करना होगा। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर ऑथ कंट्रोलर में एक क्वेरी करना पड़ेगा प्रोफाइल वाले ब्लेड में। ऑथ कंट्रोलर के प्रोफाइल वाले मेथड के अंदर मुझे कंट्रीज़ को सेलेक्ट करना होगा डेटाबेस से। तो इसके लिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा कंट्री, ठीक है, कंट्री मॉडल, और इसके बाद यहाँ पर, और इसके बाद यहाँ पर ऑर्डर बाय नेम असेंडिंग, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर गेट, और यहाँ पर कंट्रीज़ नाम का मैं वेरिएबल ले लेता हूँ और कंट्रीज़ को मैं ब्लेड में पास कर देता हूँ, व्यू में पास कर देता हूँ। सो यहाँ पर कंट्रीज़ इस तरह से मैंने दे दिया है, ठीक है। अब मैं कंट्रीज़ वेरिएबल को यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं आ जाता हूँ वापस से प्रोफाइल वाले ब्लेड में और मैं इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कंट्री, ये इनपुट हटा देता हूँ यहाँ से और इसकी जगह यहाँ पर मैं सेलेक्ट ले लूँगा, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग एक ऑप्शन ले लेते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट अ कंट्री और इसके बाद यहाँ पर if dollar countries is not empty, तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर फॉर ईच को यूज़ करेंगे। फॉर ईच, फॉर ईच के अंदर मैं यहाँ पर दूंगा डॉलर कंट्रीज़, डॉलर कंट्री, ठीक है। यहाँ पर दो डॉलर हो गए, एक डॉलर हटा देते हैं और ऑप्शन कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर इस तरह से दे देते हैं और ऑप्शन में यहाँ पर लिखूँगा मैं डॉलर कंट्री का नेम, ठीक है, और वैल्यू में कंट्री का आईडी। ओके, तो ये कंट्री के लिए हो गया। फिर हमें देना है कौन सा फील्ड, एड्रेस, ठीक है। तो एड्रेस के लिए यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पर हो जाएगा एड्रेस। ओके, और ये कट कर देता हूँ, यहाँ पर टेक्स्ट एरिया ले लेते हैं, यहाँ पर एड्रेस, ठीक है, और यहाँ पर आईडी में भी एड्रेस, रोज़ मैं यहाँ पर ले लेता हूँ फाइव, ठीक है, और यहाँ पर एक क्लास हो जाएगा फॉर्म कंट्रोल, और यहाँ जो सेलेक्ट दे रखा है इस पर भी मुझे क्लास अप्लाई करना होगा, और फील्ड का नाम मैंने नहीं दिया तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ कंट्री, ठीक है, और यहाँ पर भी कंट्री, कंट्री आईडी दे देते हैं क्योंकि डेटाबेस में कंट्री आईडी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्लास यहाँ पर फॉर्म कंट्रोल, ओके, और यहाँ पर एड्रेस फील्ड मैंने दे दिया है और मैं कॉपी करके फिर से आगे बढ़ता हूँ। एक काम करते हैं, पहले एक बार इसको चेक कर लेते हैं कि अभी तक क्या रिजल्ट आया। तो फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ये एड्रेस फील्ड हो गया, ठीक है। बाकी अभी ये सब इग्नोर कर लो आप लोग, ये जो दिख रहा है ये हटा देंगे अभी हम लोग बाद में। ओके, एड्रेस तक पहुंच गए हम लोग। इसके बाद है अपार्टमेंट, अपार्टमेंट इनपुट फील्ड होगा, सिटी भी इनपुट फील्ड होगा, स्टेट भी और जिप भी। तो यहाँ पर अपार्टमेंट, ठीक है, अपार्टमेंट को हम लोग टेक्स्ट फील्ड की तरह यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर किसी टेक्स्ट फील्ड को कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर वैल्यू हटा देते हैं। ओके, यहाँ पर मैं लिख दूँगा अपार्टमेंट, ठीक है, और यहाँ पर प्लेस होल्डर में अपार्टमेंट, ठीक है। ओके, और यहाँ पर स्मॉल लेटर में कर देते हैं इसे। अपार्टमेंट के बाद सिटी, तो यहाँ पर सिटी और यहाँ पर सिटी, नेम एंड आईडी में मैंने सिटी दे दिया है। उसके बाद स्टेट, स्टेट, यहाँ पर स्टेट, और इसके बाद क्या है यहाँ पर स्टेट हो गया, फिर जिप है, ठीक है। तो जिप भी हमारा इनपुट फील्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो यहाँ पर जिप या फिर पोस्टल कोड जो भी नाम आप दे सकते हो लेवल में दे देना, ठीक है। तो यहाँ पर इसको चेंज करके मुझे लिखना है जिप, ठीक है, और यहाँ पर जिप, ओके। और बाकी ये जो दे रखा है वैल्यू में इसको हटा देना है, इसको मैंने हटा दिया। यहाँ पर ये जो ईमेल दे रखा है ये भी हटा देना है। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से आ गया। अब यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा इसे मॉडिफाई कर सकते हैं तो ये फॉर्म थोड़ा और बेटर लगेगा। सो इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर हम लोग एक क्लास यूज़ करेंगे कॉल एम डी सिक्स, ठीक है, और यही क्लास मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा, ठीक है, और यहाँ पर भी, और इसके बाद यहाँ पर मोबाइल के केस में भी, ठीक है। और मैं यहाँ पर रिलोड करके आपको दिखाता हूँ कि इसका रिजल्ट क्या है। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट नेम यहाँ पर आ गया, लास्ट नेम इसके जस्ट सामने आ गया, ईमेल आ गया और मोबाइल आ गया। तो यहाँ पर हमारा फॉर्म थोड़ा छोटा हो गया है और कंट्री को इसी तरह से रहने देंगे, एड्रेस भी इसी तरह से रखेंगे, अपार्टमेंट, सिटी और स्टेट और जिप को, इन दोनों को हम लोग ऐसे ही हाफ हाफ तोड़ लेंगे। तो इसके लिए भी हम लोग नीचे जाएंगे। सो अपार्टमेंट में यहाँ पर एम बी थ्री के बाद हम लोग क्लास दे देंगे कॉल एम डी सिक्स, यहाँ पर भी दे देंगे, यहाँ पर भी दे देंगे और यहाँ पर भी दे देंगे। तो अब अगर हम लोग देखेंगे तो फॉर्म थोड़ा छोटा हो गया और ये काफ़ी बेटर है, ठीक है। तो आप लोग भी ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखना, जब आप लोग डेवलपमेंट करना तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप लोग ध्यान रखना। ओके, तो अब अगर मैं अपडेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एड्रेस अपडेट हो जाना चाहिए। पहले तो यहाँ पर अगर हम लोगों ने एड्रेस को स्टोर किया है, मतलब कस्टमर ने एक ऑर्डर किया है तो उस टाइम पर उसने एड्रेस को सेव किया होगा, तो वो एड्रेस यहाँ पर पहले मुझे दिखाना होगा और उसके बाद यहाँ पर जब मैं अपडेट पे क्लिक करूँगा तो वो एड्रेस अपडेट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो पहले यहाँ पर एड्रेस को शो कर देते हैं क्योंकि इस कस्टमर के लिए एड्रेस हम लोगों ने स्टोर किया था, क्योंकि इस कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस किए हैं। ओके, तो, तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर ऑथ कंट्रोलर में और यहाँ पर यूज़र का एड्रेस का इन्फॉर्मेशन मैं निकाल लेता हूँ। तो इसके लिए मुझे कस्टमर एड्रेस नाम का मॉडल कॉल करना होगा। तो यहाँ पर मैंने तो यहाँ पर मैंने कस्टमर एड्रेस मॉडल को यूज़ किया है, तो इसे इंपोर्ट करना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पर ये देखो इंपोर्ट हुआ है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कस्टमर एड्रेस मॉडल को इंपोर्ट कर लिया है। ये लाइन आप लोग लिख लेना और ये चीज़ तो मैं आप लोगों को पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि जो भी मॉडल हम लोग यूज़ करेंगे उसे इंपोर्ट करना मैंडेटरी है, ठीक है। सो अब आ जाते हैं वापस से प्रोफाइल वाले मेथड में। तो ये रहा प्रोफाइल वाला मेथड। यहाँ पर मैंने कस्टमर एड्रेस नाम का मॉडल कॉल किया था। यहाँ पर मैं एक वेयर क्लॉज लिखूंगा। वेयर क्लॉज में मैं दूंगा यूज़र आईडी और यूज़र आईडी में मैं यहाँ पर क्या दूंगा, यूज़र का आईडी, ठीक है। तो ऑथ यूज़र आईडी, और एक काम कर लेते हैं, इसको यहाँ पर एक वेरिएबल में ले लेते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, डॉलर यूज़र आईडी, ठीक है। सो इसे कॉपी करते हैं, यहाँ पर भी इसी तरह से यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पर भी यूज़ कर लेते हैं इसे। ओके, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ फर्स्ट।
ओके, और यहाँ पर एक मैं वेरिएबल ले लेता हूँ एड्रेस, डॉलर एड्रेस, ठीक है, और मैं यहाँ पर इसे पास कर देता हूँ। ओके, सो अब मैं डॉलर एड्रेस वेरिएबल को यूज़ कर सकता हूँ प्रोफाइल वाले ब्लेड में। तो मैं वापस से जाता हूँ प्रोफाइल वाले ब्लेड में और यहाँ पर मैं इसे यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो वैल्यू में मैं क्या करूँगा, पहले मैं ये चेक करूँगा कि फर्स्ट नेम ब्लैंक तो नहीं है, ठीक है, उसके बाद ही मैं उसे प्रिंट करूँगा और इसके लिए मैं टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करूँगा, ठीक है। तो इस तरह से लिखना है, यहाँ पर मुझे लिखना है इफ़, पहले तो ब्रैकेट लगाना है, if not empty dollar address, अगर डॉलर एड्रेस एम्प्टी नहीं है तो यहाँ पर इफ़, और क्या करना है मुझे यहाँ पर डॉलर एड्रेस का फर्स्ट नेम शो करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से, और एल्स में ब्लैंक, ठीक है। तो इसे ही कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर इसे चेंज करके लिख देंगे लास्ट नेम। ओके, और एक बार इसको चला करके देखते हैं कि क्या ये चल रहा है, कोई एरर नहीं है। यहाँ पर फर्स्ट नेम आ गया और लास्ट नेम में सिंह आ गया, ठीक है। तो इसी तरह से इसको यूज़ करते जाते हैं। यहाँ पर हो जाएगा ईमेल, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर मोबाइल देना है, तो यहाँ पर मोबाइल, और इसके बाद यहाँ पर कंट्री को बाद में देखेंगे, पहले यहाँ पर और सारी फील्डों को प्रिंट कर लेते हैं। यहाँ पर एड्रेस, ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर अपार्टमेंट, तो यहाँ पर इस तरह से अपार्टमेंट कॉपी कर लिया मैंने, पेस्ट कर दिया, इसको स्मॉल कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ब्रैकेट दो बार हो गए तो, और यहाँ पर भी दो बार ब्रैकेट, ठीक है, तो इससे हटाना होगा, यहाँ से हटाना होगा दो ब्रैकेट, और यहाँ से भी, अब ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर भी दो ब्रैकेट हैं, तो यहाँ पर मैं इसे हटा देता हूँ और यहाँ भी हटा देता हूँ, ठीक है। सो फिर से कॉपी कर लेते हैं इसे, और कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर मैं दे दूँगा सिटी, ठीक है, और यहाँ पर इसके बाद स्टेट, स्टेट, और नेक्स्ट यहाँ पर जिप, तो जिप फील्ड यहाँ पर मैंने दे दिया है, और मैं यहाँ पर रिलोड करता हूँ तो जो भी फील्ड कस्टमर ने चेकआउट के टाइम पर भरी होंगी वो सारी फील्डें यहाँ पर आ जाएंगी। और अभी हम लोगों ने कंट्री को हैंडल नहीं किया तो कंट्री को भी यहाँ पर दे देते हैं। तो यहाँ पर पहले तो ब्रैकेट लगाते हैं, और तो यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ if, if not empty dollar address and, क्या लिखना है यहाँ पर एंड, और इसको कॉपी करना है, यहाँ पर इसके अंदर देना है, यहाँ पर लिखना है कंट्री आईडी, ठीक है। डेटाबेस में भी चेक कर लेते हैं कि क्या मैंने कंट्री आईडी दिया है, हाँ ठीक है, कंट्री आईडी दिया है। सो एड्रेस का country ID equal equal dollar country का आईडी, ठीक है। तो अगर वो इक्वल हो जाता है तो इफ में मैं क्या दूंगा, सेलेक्टेड, ठीक है, और एल्स में ब्लैंक, ठीक है। तो यहाँ पर क्लियर है और ये जो वैल्यू दे रखा है, हाँ ये ठीक है। तो यहाँ पर कंट्री भी अब आ जाएगा और इसने कनाडा शायद चूज़ किया था तो यहाँ पर कनाडा आएगा, ठीक है। तो ये देखो कनाडा यहाँ पर आ गया। सो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आ चुकी हैं और अब मुझे क्या करना है, अपडेट करना है। और अपडेट के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर वापस से आएंगे और यहाँ पर हम लोग एक मेथड बनाएंगे Update Address नाम का। तो मैं काम करता हूँ, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, ये वाला जो मेथड है यही काम में आ जाएगा, update profile वाला। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Update Address. ओके, और इसके बाद यहाँ पर मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे यहाँ पर वैलिडेशन रूल्स डिफाइन करने हैं। तो यहाँ पर मैं कार्ट कंट्रोलर को ओपन कर लेता हूँ और वहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ कि मैंने चेकआउट के टाइम पे कौन-कौन से फील्ड को मैंडेटरी किया था। तो कार्ट कंट्रोलर मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने कार्ट कंट्रोलर को ओपन कर लिया है और यहाँ पर आ जाता हूँ। तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम तो पूरा ही ये कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। ये पूरा काम में आएगा, इसको कॉपी करके यहाँ पर रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। इसको रिप्लेस कर दिया मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पर रिक्वेस्ट का ऑल, फर्स्ट नेम रिक्वायर्ड है, लास्ट नेम भी रिक्वायर्ड है, ईमेल भी रिक्वायर्ड है, कंट्री भी रिक्वायर्ड है। अच्छा, कंट्री को यहाँ पर कंट्री आईडी, क्योंकि इस फॉर्म में मैंने जो फील्ड का नाम दिया है वो कंट्री आईडी दिया है। आप लोग देखना चाहो तो देख लो। यहाँ पर देखो मैंने कंट्री आईडी फील्ड का नाम दिया, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर कंट्री आईडी दिया है, ठीक है। रिक्वायर्ड एड्रेस भी रिक्वायर्ड है, सिटी भी रिक्वायर्ड है, स्टेट भी रिक्वायर्ड है, जिप भी रिक्वायर्ड है और मोबाइल भी रिक्वायर्ड है। तो सारी फील्डें रिक्वायर्ड हैं। ओके, तो पहले हम लोग एरर को शो कर लेते हैं और इसको अभी के लिए कमेंट कर देते हैं, ठीक है। तो ये मैंने कमेंट कर दिया है। ओके, सो आ जाते हैं, पहले कार्ट कंट्रोलर बंद कर देते हैं। सो आ जाते हैं यहाँ पर प्रोफाइल वाले ब्लेड में और यहाँ पर मुझे एक एजेक्स देना होगा। यहाँ पर एड्रेस फॉर्म मैंने दिया है इस, इस फॉर्म का नाम। तो मैं नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ और ये जो दिए रखा है मैंने इसको ही मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। कॉपी कर लिया, यहाँ पर इसे पेस्ट कर दिया। एड्रेस फॉर्म को मैंने कॉपी किया जो कि फॉर्म का हमारा नाम है और आईडी भी मैंने दिया है। तो address form dot submit event dot prevent default और यहाँ पर मुझे इसे एक राउट पर भेजना होगा, ठीक है। तो फॉर्म का सबमिशन एक राउट पर जाएगा, तो एक राउट भी डिक्लेयर कर लेते हैं। मेथड तो मैंने यहाँ पर बना लिया है Update Address नाम का, तो इसके लिए एक राउट भी डिक्लेयर कर लेते हैं। सो इसे मैंने कॉपी कर लिया और मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर Update Address इसका यूआरएल और अपडेट address नाम का मैंने मेथड बनाया था वहाँ पर, और इस राउट का नाम होगा अकाउंट डॉट update address, ठीक है। सो अब इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद में प्रोफाइल वाले ब्लेड में जाना है और यहाँ पर दे देना है, ठीक है, अकाउंट डॉट update address. और ये तो इफ़ वाला केस हो गया। पहले मुझे एरर्स को शो करना है, तो यहाँ पर नेम दे रखा है, नेम को रिप्लेस करके मैं यहाँ पर कर दूँगा फर्स्ट नेम, ठीक है, आप लोग भी कर लेना। और इसके बाद है लास्ट नेम, ये ईमेल वाला काम में आ जाएगा क्योंकि ईमेल के लिए दे रखा है मैंने। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर क्या चीज़ मुझे ध्यान रखनी है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस फील्ड का नाम भी ईमेल है और यहाँ पर ये जो फील्ड है इसका नाम भी ईमेल है, पर ये दूसरे फॉर्म में है, मतलब ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाले फॉर्म में है और ये एड्रेस वाले फॉर्म में है। तो इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फॉर्म की आईडी का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर जो ये profile dot form dot submit है, यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर पहले ये दे देना है, ठीक है। तो इससे ये पता चलेगा कि नेम फील्ड को उठाना है पर किस फॉर्म से उठाना है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से ओके, और यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये कन्फ्लिक्ट होने लगेगा, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पर फील्ड के साथ साथ फॉर्म का आईडी भी दे दे रहा हूँ, तो इससे ये होगा कि वो उस फॉर्म से वैल्यू को पिक करेगा, ठीक है। तो ये हो गया। और इसके बाद मुझे क्या करना है, इसे कॉपी कर लेना है। और फर्स्ट नेम तो हमारी यूनिक फील्ड है क्योंकि इस पूरे फॉर्म में, तो इस पूरे फॉर्म में ईमेल फील्ड ही कन्फ्लिक्ट करेगा, तो फर्स्ट नेम के केस में एरर नहीं आएगा, मतलब फर्स्ट नेम कन्फ्लिक्ट नहीं होगा, ईमेल कन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो ईमेल के केस में address form, address form email, ठीक है, यहाँ पर भी एड्रेस फॉर्म ईमेल। और इसके बाद है फ़ोन नंबर, तो हमारा जो फील्ड का नाम है वो क्या है, यहाँ पर मोबाइल, तो यहाँ पर मुझे इसे रिप्लेस करना होगा मोबाइल से, ओके। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक दो तीन चार फील्डें ले ली और उसके बाद कंट्री, तो मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर, और जहाँ जहाँ यहाँ पर मोबाइल लिख रखा है यहाँ पर मुझे करना है कंट्री आईडी, ठीक है, कंट्री आईडी मैंने दिया है, तो कंट्री आईडी। और यहाँ पर एक काम करना है, मुझे चेक करना है कि यहाँ पर मैंने, हाँ ठीक है, कंट्री आईडी, ठीक है, ओके। तो कंट्री आईडी के लिए एरर दे दिया मैंने यहाँ पर, और फिर एड्रेस के लिए देना है, तो यहाँ पर एफ मिस हो गया यहाँ पर, सो इसे चेंज करके एड्रेस, ओके, और कॉपी कर लेते हैं। फिर यहाँ पर apartment city state and zip, ये अपार्टमेंट के लिए हो गया, सिटी के लिए ये हो गया, ये स्टेट एरर के लिए हो गया, और ये लास्ट हमारा जिप के लिए। और एक बार फॉर्म फिर से चेक करना है और हर फील्ड के बाद पी टैग होना चाहिए। तो यहाँ पर पी टैग है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। सो आई थिंक मैंने सारी जगह दिया है, ठीक है। तो अब इसे टेस्ट कर लेते हैं। ओके, इंस्पेक्ट करता हूँ मैं, नेटवर्क पे जाता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर सारी फील्डें मैं ब्लैंक कर देता हूँ। इसको मैं कर देता हूँ सेलेक्ट अ कंट्री, ठीक है। एड्रेस भी मैंने हटा दिया, अपार्टमेंट भी हटा दिया, सिटी भी हटा दिया, यू और स्टेट भी और जिप भी। मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर हाँ, फर्स्ट नेम मेरा रहा है, the first name field is required, last name में नहीं आया, the email field is required, the mobile field is required, the country field is required, the address field is required, apartment में एरर नहीं आया, the city field is required. यहाँ पर प्लेस होल्डर चेंज करना है हमें, स्टेट में भी प्लेस होल्डर चेंज करना है, एरर तो सही आ रहा है, the state field is required और जिप में the zip field is required. Okay, so एक बार चेक कर लेते हैं कि कौन सी फील्ड ऑप्शनल थी। तो इसके लिए मुझे ऑथ कंट्रोलर में आना होगा। सो अपार्टमेंट यहाँ पर मैंने नहीं दिया तो अपार्टमेंट हमारा ऑप्शनल था और लास्ट नेम यहाँ पर रिक्वायर्ड आया, ठीक है। लास्ट नेम एरर नहीं आया और लास्ट नेम एरर आना चाहिए था। तो लास्ट नेम के केस में कोई एरर रह गया है तो देख लेते हैं एक बार। फर्स्ट नेम लास्ट नेम के लिए मैंने यहाँ पर नहीं दिया है, ठीक है। तो इसको कॉपी कर लेना है, पेस्ट कर देना है, ठीक है। फर्स्ट नेम की जगह यहाँ पर करना है लास्ट नेम, ठीक है। तो ये लास्ट नेम के लिए एरर फिक्स हो गया यहाँ पर। अपार्टमेंट हमारा ऑप्शनल था और हाँ ठीक है। ओके, सो हमारी एरर्स यहाँ पर प्रॉपर आ रही हैं। प्लेस होल्डर हमें सही करना है तो प्लेस होल्डर भी सही कर लेते हैं। जिप के केस में प्लेस होल्डर आ रहा है जिप, ठीक है। अपार्टमेंट यहाँ पर आ रहा है स्टेट के केस में, तो यहाँ पर स्टेट, यहाँ पर होना चाहिए सिटी और फिर यहाँ पर अपार्टमेंट आ रहा है, हाँ ये तो ठीक है। रिलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर सिटी आना चाहिए, यहाँ पर स्टेट आना चाहिए प्लेस होल्डर में, यहाँ पर जिप आना चाहिए, सही है। यहाँ पर अपार्टमेंट ठीक है और यहाँ पर ठीक है। ओके, सो सही है। अब क्या करते हैं, इसे अपडेट कर देते हैं। और अपडेट करने के लिए एक छोटा सा हमें काम करना होगा। क्या काम करना होगा, फिर से हमें कार्ट कंट्रोलर ओपन करना होगा क्योंकि वहीं का कोड मेरे काम में आने वाला है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर मैंने एक मेथड यूज़ किया था अपडेट और क्रिएट। सो यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी कर लेने के बाद में मैं इसे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर यूज़र आईडी पास कर देते हैं।
तो यहाँ पर user ID, first name, last name, email, ठीक है। तो ये सारी फील्डें यहाँ पर मैंने वन बाई वन दे दी हैं। कंट्री आईडी में यहाँ पर मैंने कंट्री दिया, तो यहाँ पर मुझे देना होगा कंट्री आईडी, ठीक है, क्योंकि इस फॉर्म में मैंने फील्ड का जो नाम दिया वो दिया है कंट्री आईडी। तो यहाँ पर हम लोगों ने अपडेट और क्रिएट नाम का मेथड यूज़ करा है और इसकी हेल्प से हम लोगों ने रिकॉर्ड को अपडेट किया है। अब मैंने यहाँ पर अपडेट और क्रिएट नाम का मेथड क्यों यूज़ किया है इसे मैं चेकआउट वाले पेज पर आपको बता चुका हूँ, चेकआउट वाले वीडियो में बता चुका हूँ, पर फिर भी मैं आप लोगों को एक बार दोबारा बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर दो एरे हैं, पहली एरे ये है और दूसरी एरे ये है। तो पहली एरे जो हम लोग देते हैं वो क्या होता है, उसके बिहाफ पर डेटाबेस में चेक करता है कि ये रिकॉर्ड इस क्लॉज के लिए एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने यूज़र आईडी कॉलम को दिया और यूज़र आईडी में जो यूज़र लॉग्ड इन है उसका मैंने यहाँ पर आईडी पास किया। तो वो ये चेक करेगा कि इस यूज़र आईडी से रिलेटेड कोई रिकॉर्ड डेटाबेस में एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मतलब एड्रेस टेबल में यूज़र आईडी से रिलेटेड कोई रिकॉर्ड एग्जिस्ट कर रहा है, अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो वो क्या करेगा, रिकॉर्ड को अपडेट कर देगा इस एरे के बिहाफ पर। और इसका रिवर्स, अगर रिकॉर्ड डेटाबेस में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है इस यूज़र आईडी के लिए तो वो क्या करेगा, इस रिकॉर्ड को इंसर्ट कर देगा। Very simple. Okay, I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अब मैं इसको सेशन को ओपन कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एड्रेस अपडेटेड सक्सेसफुली। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ कि इस यूज़र के लिए रिकॉर्ड डेटाबेस में पहले से पड़ा हुआ है। ये वाला जो रिकॉर्ड है मोहित सिंह वाला, ठीक है, तो ये मोहित सिंह वाला रिकॉर्ड पहले से डेटाबेस में यहाँ पर दिया हुआ है। तो मैं इसे अपडेट करूँगा तो ये रिकॉर्ड अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मोहित वन, ठीक है, और यहाँ पर सिंह में टू दे देता हूँ और यहाँ पर मैं मेल चेंज कर देता हूँ Mohit at Gmail dot com, ठीक है, और मैं यहाँ पर कंट्री भी चेंज कर देता हूँ, मान लो मैंने इंडिया दे दिया यहाँ पर, ठीक है। अब मैं पहले इंस्पेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि एरर आएगा तो मैं चेक कर पाऊँगा कि एरर आ रहा है कि नहीं, ठीक है। मैंने अपडेट पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पर देखते हैं कि कोई एरर तो हाँ, तो यहाँ पर एरर आ गया, undefined variable dollar user. Okay, dollar user, तो यहाँ पर क्या मैंने डॉलर यूज़र यूज़ किया, हाँ ये यूज़ किया, तो यहाँ पर मुझे इसे रिप्लेस करना होगा इस तरह से। तो अब मैं इसे क्लियर कर देता हूँ, फिर से चलाता हूँ। अपडेट पे मैंने क्लिक किया तो अब ये चल जाएगा, एड्रेस अपडेटेड सक्सेसफुली। तो यहाँ पर देखो एड्रेस अपडेट हो चुका होगा। देखो फर्स्ट नेम में यहाँ पर मैंने वन अपेंड किया था तो वन यहाँ पर आ गया, लास्ट नेम मैंने टू दिया था तो यहाँ पर देखो सिंह के बाद टू आ रहा है, और ईमेल मैंने चेंज किया था तो ईमेल यहाँ पर आ रहा है, और इसके साथ साथ यहाँ पर मैंने कंट्री भी चेंज किया था तो यहाँ पर कंट्री भी रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एक कंडीशन चेक करा देता हूँ, और वो कंडीशन क्या है कि इस यूज़र के लिए डेटाबेस में पहले से रिकॉर्ड एग्जिस्ट कर रहा था, मतलब एड्रेस टेबल में पहले से एड्रेस स्टोर्ड था, पर अब मैं यहाँ पर किसी और यूज़र से लॉग्ड इन करूँगा, ठीक है, और तब मैं यहाँ पर एड्रेस को अपडेट करूँगा। तो इसके लिए मैं कोई और यूज़र सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं जॉन एट एग्जाम्पल से मैं लॉगिन कर लेता हूँ और इसका आईडी क्या है, थ्री है। तो देखते हैं कि क्या एड्रेस टेबल में थ्री से रिलेटेड कोई रिकॉर्ड है। हाँ, नहीं है। ओके, तो पहले मैं लॉग आउट कर देता हूँ। तो यहाँ पर John at example dot com one two three four five six. तो यहाँ पर अगर हम लोग एड्रेस फॉर्म को देखें तो एड्रेस फॉर्म में यहाँ पर सब ब्लैंक आ रहा है। और क्यों आ रहा है ब्लैंक? क्योंकि अभी इस यूज़र के लिए कोई भी रिकॉर्ड डेटाबेस में नहीं है। तो अब मैं यहाँ पर अगर अपडेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर पहले मुझे एरर फिक्स करनी होगी, तो मैं यहाँ पर फॉर्म को फिल कर लेता हूँ। फर्स्ट नेम में मैं दे देता हूँ जॉन और यहाँ पर डोई। ईमेल में मैं दे देता हूँ John at example dot com, mobile में one two three four five six, ठीक है। और कंट्री में मैं दे देता हूँ अर्जेंटीना, ठीक है। एड्रेस में मैं कुछ भी दे देता हूँ, डमी एड्रेस, डमी एड्रेस, ठीक है। अपार्टमेंट में मैंने कुछ भी दे दिया, सिटी में मैं दे देता हूँ कानपुर, स्टेट में यूपी और जिप में, ठीक है। और अब मैं अपडेट पे करता हूँ क्लिक, और आप लोग डेटाबेस में देख लो कि अभी दो रिकॉर्ड हैं, ठीक है। और मैं अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ तो ये रिकॉर्ड अपडेट हो जाएगा, मतलब इंसर्ट हो जाएगा एक रिकॉर्ड। सो यहाँ पर मुझे लगता है कोई एरर आ गया, ठीक है। नेटवर्क पे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर the first name field must be at least five characters. Okay, यहाँ पर फाइव कैरेक्टर्स का फील्ड होना चाहिए, तो यहाँ पर जॉन एस मैं कर देता हूँ, ठीक है। The address field must be at least three thirty character, तो एड्रेस को भी और यहाँ पर इंक्रीज़ करना होगा। कॉपी करके मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अपडेट मैंने क्लिक कर दिया तो एड्रेस अपडेटेड सक्सेसफुली, और यहाँ पर एड्रेस देखो पूरा पहले से भरा हुआ आ रहा है अब। ओके, तो अब मैं यहाँ पर ब्राउज पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एक रिकॉर्ड और आ जाएगा। देखो थर्ड वाला रिकॉर्ड आ गया। तो यहाँ पर मैं अब इसे चेंज कर देता हूँ, जॉन मैंने कर दिया यहाँ पर, जॉन एस की जगह मैं यहाँ पर जॉन एक्स कर देता हूँ, ठीक है, डोई एक्स, ठीक है। और मैं अपडेट पे क्लिक करता हूँ तो ये अपडेट हो जाएगा, एड्रेस अपडेटेड सक्सेसफुली। और यहाँ पर आप लोग देखो तो यहाँ पर डेटाबेस में रिकॉर्ड अब अपडेट हो रहा है, ठीक है। पहले क्या हुआ कि अगर वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा था तो वो उसने क्या किया, रिकॉर्ड को इंसर्ट कर दिया। अब उसको डेटाबेस से रिकॉर्ड, अब उसे डेटाबेस में रिकॉर्ड मिल गया एड्रेस टेबल में, तो उसने क्या किया, अब रिकॉर्ड को अपडेट किया है। सो दोस्तों, हम लोगों ने यूज़र का प्रोफाइल का इन्फॉर्मेशन अपडेट कर लिया है और साथ ही साथ हम लोगों ने उसका एड्रेस का इन्फॉर्मेशन भी अपडेट कर लिया है। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चेंज पासवर्ड पर वर्क स्टार्ट करेंगे। ओके दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिए। अभी के लिए bye, thanks and take care.